नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम कुलदीप है और आज से हम लोग एक इंपॉर्टेंट सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं और ये सीरीज है it is about Himachal Pradesh Administrative Services mains examination. So already हम लोग मेंस के क्वेश्चन जो है यहाँ पे डिस्कस कर ही रहे हैं और, अ, टेस्ट सीरीज भी जो है चल रही है, बट एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है mains examination का, इसको हम लोग इस सीरीज के थ्रू डिस्कस करने वाले हैं। और ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है आपका Essay का पेपर। गाइज, Essay का पेपर जो है वो 100 मार्क्स का होने वाला है और, uh, let me tell you it is a very very important aspect of the examination. बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। क्यों? Because यहाँ पे जो है अगर आप अच्छा स्कोर करते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाते हैं। गाइज, uh, इसे इस तरह समझिए कि बहुत सारे बच्चे जो है यहाँ पे सिर्फ एवरेज मार्क्स स्कोर करते हैं, जिस करके वो या तो अपने mains को क्लियर नहीं कर पाते हैं या वो अपने इंटरव्यू स्टेज से, uh, या फाइनल सिलेक्शन में जो है वो नहीं पहुंच पाते हैं। सो इस चीज को हम लोग फोकस करेंगे यहाँ पे और आपको इस सीरीज के थ्रू ट्राई करेंगे कि हम लोग एटलीस्ट, uh, जो एवरेज मार्क्स है उससे 10 से 15 मार्क्स ऊपर ले सके। We will be targeting कि we can get at least 65 to 70 marks out of 100, 65 to 68 marks हम लोग हंड्रेड्स में लेने की कोशिश करें। और, अ, ये जो है मल्टीपल सेशन की सीरीज होने वाली, so this is going to be the first session. So without further ado let us just start with it. Again start करने से पहले आपको पता है अगर आपने अभी, अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड जरूर करिए। यहाँ पे ऑलरेडी HPAS की जो, अ, टेस्ट सीरीज है it is already going on and इसके साथ जो है क्रैश कोर्स भी चल रहा है। सो आप इसको जो है यहाँ पे आगे परस्यू कर सकते हैं। बहुत सारे और भी कोर्सेज हैं प्री के लिए, mains के लिए। This is going to help you out guys. Okay, so चलिए सेशन में क्या होने वाला है। अगेन जैसे मैंने आपको बताया मल्टीपल सेशन में हम लोग इस पर्टिकुलर सीरीज को लेंगे। सो फर्स्ट सेशन आज इसमें एक इंट्रोडक्टरी सेशन लेने वाला हूं। इस इंट्रोडक्टरी सेशन में तीन एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। ब्रॉड हम लोग देखेंगे कि Essay के बहुत सारी टाइप्स होती हैं, वो टाइप क्या होती है Essay की, और HAS mains में जो है क्या क्राइटेरिया है, अ, Essay के लिए, ये हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सेकंड हम लोग डिस्कस करेंगे कि Essay को जो है चूज कैसे करते हैं, Essay का जो टॉपिक है उसे हमें कैसे चूज करना है और किस तरह से इसके लिए प्लानिंग करनी है, हम लोग ये वाली बात करेंगे। एंड थर्ड चीज हम लोग बात करेंगे कि आपको कुछ जो बातें हैं क्या ध्यान में रखनी चाहिए जब भी आप Essay लिख रहे हैं। ठीक है जी, तो ये कुछ हम लोग ब्रॉड आउटलाइन यहाँ पे लेने वाले हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है that is type of essay and HPPSC's criteria for it. Okay, so essay क्या होता है बेसिकली, इसको इस तरह से ध्यान से समझने की कोशिश करो। Essay जो है it is on a particular theme, कोई एक पर्टिकुलर थीम या कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे आप क्या करते हैं, आप एक ब्रॉड, अ, अपना जो है व्यू पॉइंट रखते हैं, आप एक ब्रॉड डिस्कशन जो है इसके ऊपर लिखते हैं, एक व्यू पॉइंट रखते हैं और आप परसुएड करते हैं एग्जामिनर को कि वो आपका व्यू पॉइंट को जो है समझे और उसको जो है एप्रिसिएशन या एक्सेप्टेंस दे। ठीक है जी, सो ये हमारा एक ब्रॉड, अ, आप कह सकते हो Essay का एक फिलॉसफी होता है कि इसमें हम एक सेंट्रल थीम लेते हैं और then उसके ऊपर हम लोग जो है अपना व्यू पॉइंट देते हैं, उसको एलैबोरेट करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। ये हमारा काम Essay का होता है। अब Essay जो है मल्टीपल टाइप्स के हो सकते हैं। जनरली दो इंपॉर्टेंट टाइप जो Essay की होती हैं वो होता है फॉर्मल Essay First one is a formal and second was an informal essay, ठीक है जी। हम लोग जो बात करते हैं इट इज फॉर्मल एसे, जो हम लोग अपने पेपर्स में लिखते हैं it is a formal essay, जहां पे हम लोग जो है थर्ड पर्सन यूज करते हैं, हम लोग फर्स्ट पर्सन यूज नहीं करते हैं, थर्ड पर्सन यूज करते हैं। हम लोग फैक्ट्स को यहाँ पे, अ, हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं, न्यूमरेट करते हैं फैक्ट्स, यहाँ पे काफी सारे फैक्ट्स को यूज करते हैं हम लोग। और यहाँ पे एक, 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 अ, एक सीरियसनेस जो है अटैच होती है एसे के साथ, और यहाँ पे हम लोग इनफॉर्मल बातों के ऊपर जा-, नहीं जाते हैं, हम लोग it is like formal aspect होता है, सीरियसनेस अटैच होती है, थोड़ा सा हम लोग थर्ड पर्सन यूज करते हैं इसमें एंड फैक्ट्स को हम लोग यहाँ पे, अ, हाईलाइट करते हैं, ठीक है जी। Informal essay they are generally first person orientation होती है और थोड़ा इमोशनल बेंट होता है एसेज का, बट ये एसेज जो है हम लोग पेपर में नहीं लिखते, मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम लोग यहाँ पे फॉर्मल एसेज लिखते हैं और इसी तरह से आपको भी अपने एसे लिखने हैं गाइस, ठीक है जी। सो चलिए एसे हम लोग देखते हैं एचपीएससी, HPPSC का क्या क्राइटेरिया है as far as essay is concern. Now ये जो है पिछले साल का पेपर आप देख सकते हो यहाँ पे, अगेन, अ, ये पेपर में आपको ब्रॉड इंस्ट्रक्शन दी हुई है और इससे हमें पता चलता है कि HPPSC में क्या जो है एसे में पूछा जाता है। बेसिकली दो सेक्शन यहाँ पे दिए जाएंगे आपको, ये पिछले साल का पेपर है, दो सेक्शंस मिलते हैं आपको, A section and B section. ये दो सेक्शन में आपको जो है चार चार एसेज दिए होंगे, इसमें से आपको एक एसे, दोनों में से एक एक एसे आपको अटेम्प्ट करना है। सो इन टोटल आपको दो एसेज यहाँ पे अटेम्प्ट करने होते हैं, दोनों ही एसे जो है 50-50 मार्क्स के आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है जी। सो दो एसे लिखने हैं आपको 50-50 मार्क्स के इन 3 आवर्स, 3 घंटे के टाइम में आपको लिखने हैं, ठीक है जी। इन्होंने स्पेसिफिकली, अ, वर्ड लिमिट भी मेंशन कर रखी है कि आपको 900 वर्ड्स के आसपास में जो है ये ऐसे लिखने हैं। तो हम लोग ऑन एन एवरेज 900 से 1000 वर्ड के बीच में जो है ऐसे लिखने की कोशिश करते हैं। एंड they have mention कि अगर आप वर्ड लिमिट से ज्यादा जाते हो तो you may be penalised for it, ठीक है जी। सो ये ऐसा नहीं कि पेनलाइज करेंगे, लाइक सौ, अ, सवा सौ वर्ड अगर ऊपर भी हो जाए तो इससे कोई मैटर नहीं करता, बट हाँ आप 900 का जो है 1200 1500 ना करें, ये जो है then, uh, this comes under the category की it can be penalised, but 900 का 1000 वर्ड जो है आप कर सकते हो, इतना जो है हम लोग का चल जाता है, ठीक है जी। सो 900 से 1000 वर्ड हमने यहाँ पे लिखने होते हैं। इसके अलावा यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन भी है कि किस तरह के जो है एसेज उनमें आपको मार्क्स दिए जाएंगे। Again, uh, credit will be given to aptness of the format, correct, correct, uh, correctness of the expression and originality of the thought, ठीक है जी। So originality of the thought, that means fresh thought जो है इसको जो है कंपैरेटिवली अच्छे मार्क्स मिलते हैं। Correctness of the expression, correctness of the expression का मतलब यहाँ पे है कि आप जो है लॉजिकली लिख रहे हो, लॉजिकल ऑर्डर में लिख रहे हो, एक कोहेरेंस बना के लिख रहे हो, एक कंटेक्सचुअल जस्टिफिकेशन कर रहे हो आप, एक बेसिकली आप जो क्वेश्चन का थीम है या जो एसे का थीम है उसके आसपास में जो है अपने आर्ग्यूमेंट्स को, अपने, अ, जो, अ, व्यू पॉइंट है उसको रखने की कोशिश कर रहे हो। तो इस तरह से आपको नंबर मिलेंगे। एप्टनेस ऑफ द फॉर्मेट, कि आपका फॉर्मेट जो है प्रॉपर एप्ट होना चाहिए, प्रॉपर Introduction होना चाहिए, कंक्लूजन होना चाहिए और आपके जो है प्रायोरिटाइज्ड बेस्ड बॉडी में पॉइंट्स होने चाहिए। इस तरह से आपको मार्क्स मिलने वाले हैं गाइस। सो ये बेसिकली पेपर के ऊपर ही लिखा हुआ है कि इस तरह से आपको एसे अटेम्प्ट करना है और अगेन अगर आप इसके साथ एडहियर करोगे तो आपको काफी अच्छे मार्क्स जो है आपके अपने एसे के पेपर में देखने को मिल जाएंगे गाइस। ओके, सो चलो थोड़ा सा आगे चलते हैं हम लोग। Let us discuss the various parts of the essay. ठीक है, एसे में क्या-क्या पार्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, कि, किस तरह के एसेज होते हैं और इसमें क्या जब हम एसे लिखने लगते हैं तो क्या करना होता है। ठीक है जी, सो वेरियस पार्ट्स में अगेन तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं। सबसे पहला एस्पेक्ट होता है that is choosing an essay. Now बहुत अलग-अलग प्रकार के एसेज होते हैं और आपको जो है, अ, जो भी आपको आठ एसेज के पॉइंट्स मिलेंगे, आपको जो भी आठ एसे के टॉपिक्स मिलेंगे आपको, उन आठ एसे के टॉपिक्स में आपको जैसे दो एसे के टॉपिक चूज करने हैं तो वो अलग-अलग टाइप के होंगे। ठीक है जी, ब्रॉड कुछ टाइप्स मैं आपको बता देता हूँ। जैसे होते हैं फिलोसॉफिकल एसेज। फिलोसॉफिकल एसेज जो है जनरली क्या होते हैं, बहुत ही वेग, अ, मेटाफिजिकल सा थॉट एक या बहुत वेग मेटाफिजिकल एक सेंटेंस दे दिया जाता है और इसके ऊपर जो है आपको बोला होता है कि आप इसे एलैबोरेट करें, इसके ऊपर एसे लिखें। ठीक है जी, सो अगेन, अ, बहुत ही ओपन एंडेड ये एसेज होते हैं, बहुत ओपन एंडेड आप लिख सकते हो, बहुत सारे इसके अलग-अलग मीनिंग्स निकल जाते हैं, कोई सिंगल सॉलिडिफाइड मीनिंग नहीं होता है, बहुत आप अलग-अलग डायरेक्शन में जाकर लिख सकते हो इसको, बट अगेन इसको कंसोलिडेट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है और इसी करके जो है बड़े ही स्विंग, अ, नंबर्स इसमें मिलते हैं देखने के लिए। जैसे कि आप, अ, जो लोग, अ, फिलोसॉफिकल ऐसे अटेम्प्ट करते हैं तो उन्हें बहुत अच्छे मार्क्स भी मिलते हैं, बहुत बुरे मार्क्स भी मिलते हैं, तो वाइड रेंज आपको देखने में मिलती है मार्क्स की। ठीक है जी, जनरली यहाँ पे हाँ, एथिकल थॉट्स हो गए या फिर एथिकल क्लैरिटी या फिर एथिकल कॉन्फ्लिक्ट्स, इस तरह की चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। मोरल एथिकल कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलेंगे या मोरल, अ, एथिकल जो वैल्यूज है इनके ऊपर आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मैं इसका एग्जांपल जस्ट अभी आपको आगे देता हूँ। ठीक है जी, second is socio economic essays, बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलते हैं सोशियो इकोनॉमिक एसे। कोई इंपॉर्टेंट सोशल इशू या कोई सोशियो इकोनॉमिक इशू के ऊपर जो आपको यहाँ पे एसे देखने को मिलता है, they all come under socio economic issue. जैसे कि, अ, जैसे यूथ के ऊपर कोई एसे आ गया या एजुकेशन के ऊपर एसे आ गया, अ, अ, जेंडर एम्पावरमेंट के ऊपर ऐसे आ गया, तो they are all coming under socio economic essays. ठीक है जी, ये जो है मिक्स होता है, आप इसमें एक्सपा-, अ, एब्स्ट्रैक्ट भी लिख सकते हैं, इसमें फैक्चुअल, अ, प्रेजेंटेशंस भी दे सकते हैं, तो दोनों यहाँ पे काफी अच्छे से चल जाती हैं। ठीक है जी, then is political and governance based essays. So political and governance based essays basically क्या होता है, इसमें आप गवर्नेंस स्ट्रक्चर, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, इसके ऊपर जो है हम लोग बात करते हैं और अगेन काफी ज्यादा फैक्चुअल हो सकते हैं, मींस इसके अंदर काफी ज्यादा फैक्ट बेस्ड आप, अ, पॉइंटर्स डाल सकते हो अपने आर्ग्यूमेंट को सॉलिडिफाई करने के लिए। तो ये कैटेगराइज करते हैं हम लोग political and, uh, governance based essays के अंदर। ठीक है जी, देन आते हैं स्पेसिफिक, जिसको हम लोग और किसी कैटेगरी में डाल सकते हैं, बट, अ, क्वेश्चन में ही या फिर एसे के जो टॉपिक है उसी में एक जो है ए, एक प्रॉब्लम को हाईलाइट किया होता है और उसके सोल्यूशंस के ऊपर डिबेट करने को बोला होता है, तो इसे हम specifically problem solution based essays बोलते हैं। और इसमें हम क्या करते हैं, हम लोग प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, देन उसके जो है क्यों वो प्रॉब्लम है, एंड देन उसके सोल्यूशंस को हम लोग जो है डिबेट करते हैं, यहाँ पे अपना व्यू पॉइंट रखते हैं। ठीक है जी, then is technological and environment based essays. So इसमें क्या होता है, बेसिकली हम कोई टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट के ऊपर जो है डिस्कशन किया होता है या कोई एनवायरमेंटल एस्पेक्ट के ऊपर डिस्कशन किया होता है और इसके ऊपर जो है हमें एसे लिखना होता है। This is more और less again problem, uh, and solution based essays only, but again यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत टेक्निकलिटीज के बारे में थोड़ी बहुत इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट के बारे में अगर पता हो तो आपको काफी ज्यादा हेल्प मिल जाती है इस पर्टिकुलर एसे में, ठीक है जी। सो ये कुछ जो है ब्रॉड पांच टाइप के एसेज होते हैं, और भी टाइप के हो सकते हैं, बट अगेन बाकी एसेज को हम लोग इन्हीं टाइप्स में ऐड कर सकते हैं। सो ये एसेज को अगर आप देखो बार बार प्रैक्टिस करोगे तो आप इन एसेज में से तीन या चार, दो या दो या तीन टाइप्स में क्या कर सकते हो, एक्सपर्टीज डाल सकते हो और आप जो है पेपर में एक्सपेक्ट कर सकते हो कि मैं इस एसे के ऊपर लिख सकता हूँ, ठीक है। फटाफट से एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे पिछले साल के पेपर देखें तो पिछले साल के पेपर में से आपको आठ एसे देखने को मिलेंगे और सारे के सारे एसेज के जो मैंने पीछे टाइप बताया वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे role and responsibility of youth in twenty first century India, so basically role responsibility youth का एंड यूथ का पूछा हुआ, तो this is basically a socio economic essay, social issue या सोशल एस्पेक्ट में ज्यादा है। E commerce in Indian market, this is again an economic based essay या सोशियो इकोनॉमिक एसे है। Role and significance of Indian culture and literary heritage in Indian education system, again ये सोशियो इकोनॉमिक बेस्ड एसे है आपका। Poverty is mother of crime, देखो अब बहुत पॉवर्टी मदर ऑफ क्राइम बहुत बड़ा वाइड एक सब्जेक्ट दे दिया हमको। Basically it is basically a quote है ना, महात्मा गांधी ने भी बात बोली हुई है, इंदिरा गांधी ने भी ये बात बोली हुई है कि poverty is the worst form of violence and poverty is poverty is the biggest polluter. So ये जो है again it is a philosophical essay और इसके ऊपर आप काफी वाइड जाकर लिख सकते हो, ठीक है। सेक्शन बी में देखो, individual freedom vis-a-vis societal responsibility, again it's a philosophical based essay, काफी वाइड एसे है। इसको आप again current governance based essay भी बोल सकते हो अगर आपको आर्टिकल 21 और आर्टिकल 14 के डिबेट के बारे में पता हो जो पिछले साल काफी न्यूज में चल रही थी। इसके अलावा देखो drawbacks of Indian administrative system, again political and governance based essay, ये सिंपली सिंपली जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के ऊपर और रिफॉर्म्स के ऊपर पूछा हुआ है, या आप इसको जो है प्रॉब्लम सोल्यूशन वाला एसे भी बोल सकते हो। Water scarcity, resources, causes and solutions, ठीक है। Typical problem, water scarcity is a problem, ठीक है, and causes and solution, simple जो है प्रॉब्लम सोल्यूशन वाला एसे आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। United Nation organisation relevant in multipolar world, question mark है, ठीक है। सो अगेन वर्ल्ड गवर्नेंस या वर्ल्ड पॉलिटिकल ऑर्डर के ऊपर ये क्वेश्चन है, अगेन ये उसी टाइप में से निकल के आता। तो गाइस ये जो पीछे मैंने आपको टाइप्स बताई हैं, इन टाइप्स में से जो है आपको क्वेश्चंस हर एक ऑलमोस्ट टाइप में आपको देखने को मिलेगा ही। Very very common is socio economic essays, तो इसमें ये आपको ऐसे देखने को मिलते ही हैं और बहुत सारे कैंडिडेट जो है सिर्फ इसी एसे में महारत हासिल करके दोनों टाइप में यही एसे जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर फिलोसॉफिकल एसे, अच्छा कॉम्बिनेशन क्या माना जाता है, एक फैक्चुअल क्वेश्चन एसे लिखो आप और एक फिलोसॉफिकल एसे लिखो अगर आपको अच्छे मार्क्स चाहिए, बट ये जो अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से करी हुई है तो, तो इसमें आपको जो है थोड़ा फैक्चुअल लिखोगे तो आपको नंबर जो है एवरेज से थोड़ा ऊपर या एवरेज मिल जाएंगे। फिलोसॉफिकल में आप ज्यादा अच्छे से नंबर ले सकते हो, ठीक है। बट गाइज राइडर यहाँ पे ये है कि आपको फिलोसॉफिकल एसे लिखने आने चाहिए, अगर नहीं आएंगे तो बेसिकली क्या होगा, जो नंबर आने थे वो भी नेगेटिव में चल जाएंगे, बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया फिलोसॉफिकल जो एसेज हैं वो स्विंग एसेज होते हैं, उसमें जो एवरेज नहीं होता, उसमें बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, या तो आपको लाइक अगर फिफ्टी में से बात करो तो थर्टी थर्टी फाइव भी मिल जाएंगे, या जो है पंद्रह से दस मार्क्स में भी रह सकते हो। तो ये बहुत स्विंग एसेज होते हैं, इनको प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। Socio economic essay, political governance essays में आप फैक्ट्स लिख के थोड़ा अपना बच भी सकते हो, ठीक है। ये हम लोग डिस्कस करेंगे आगे फर्दर सेशंस में, जो आगे मैं सेशंस लेने वाला हूँ इसके ऊपर you will be able to get कि आपको कैसे फैक्चुअल, अ, जो डिबेट तर्क देके, फैक्चुअल एस्पेक्ट्स देके आप किस तरह से आप क्या कर सकते हो, आप, अ, अपने आप को बचा सकते हो। इसके ऊपर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे गाइस, ठीक है जी। चलिए आगे चलते हैं हम लोग फटाफट से। Then, uh, let us talk about the planning and outlining the essay. After topic हम लोग देखते हैं मतलब किस किस तरह के एसे हो सकते हैं। हम लोग इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि प्लान एंड आउटलाइन कैसे करना है इससे। अब आपने देख लिया टॉपिक्स हैं, आपने जो है पेपर देख लिया, पेपर में भी एसेज हैं, तो नेक्स्ट चीज आती है प्लानिंग करनी एंड आउटलाइनिंग करनी। इसमें जो है तीन इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप है कि आप एसे को प्रॉपरली अंडरस्टैंड करें कि वो एसे किस चीज के बारे में। बेसिकली एक सेंट्रल थीम आपको पता होना चाहिए, एक ब्रॉड एस्पेक्ट आपको पता होना चाहिए कि भाई एसे में ये चीज लिखी गई है या ये चीज पूछी गई है, ठीक है। अब, अ, यूपीएससी में तो काफी ज्यादा जो है, अ, लाइक जो स्टेटमेंट्स आती है काफी ज्यादा, अ, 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 पेचीदा होती हैं, काफी ज्यादा जो है टफ होती हैं, कॉम्प्रीहेंड करना मुश्किल होता है, तो उसमें तो ये काफी ज्यादा डिटेल में करना होता है। बट लाइक अगर मैं एचएएस की बात करूं तो एचएएस में बहुत ही simple to the point straight forward आपको ऐसे मिल जाएंगे। जैसे हमने पीछे देखा, अ, role and responsibilities of youth in twenty first century India, है ना। तो इसमें बेसिकली क्या है, आपको एसे को अंडरस्टैंड करने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। अ, यूथ का जो है रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूछी हुई है 21वीं सदी में, लाइक ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को फोकस करके इंडिया के अंदर। तो इसको आप दो तीन बारी अगर अंडरस्टैंड, अ, स-, स-, मतलब, अ, सोचोगे तो आपका जो है एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगा, ठीक है जी। सेकंड चीज होती है यहाँ पे ब्रेनस्टॉर्म करना। आप उस एसे के ऊपर ब्रेनस्टॉर्म करना है, ठीक है। आप उस एसे के ऊपर सोचोगे कि भाई मैं इस एसे के ऊपर क्या लिख सकता हूँ, चीजों को जो है खोल के निकालोगे। यूथ, यूथ के पास क्या रोल्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, 21वीं सदी में ऐसे क्या चैलेंजेस निकल के आ रहे हैं, इंडिया को जो है यूथ का क्यों जरूरत है, या क्यों जो है, अ, या यूथ जो है वो क्या, अ, लाइक, अ, ऐड कर सकता है या क्या जो है कंट्रीब्यूट कर सकता है इंडिया की, अ, प्रॉस्पेरिटी के लिए या उसकी जो है डेवलपमेंट के लिए। तो ये सारी चीजों को आप ब्रेनस्टॉर्म करेंगे। इस ब्रेनस्टॉर्म के ऊपर मैं नेक्स्ट सेशन में जाऊंगा। Will talk about the very famous technique called as pestles and will also talk about the problem solution technique. तो इसके ऊपर जो हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे कैसे कर सकते हैं हम लोग इसको, but that is not today, वो हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे, ठीक है। ब्रेनस्टॉर्म करना टॉपिक को। एंड थर्ड जो है it is उसको फाइनली आउटलाइन बनाना। मींस आपने कर लिया, आपने ऐसे समझ लिया, आपने उसका एक ब्रॉड रफ ब्रेनस्टॉर्मिंग करके स्ट्रक्चर बनाया, अब उसको आप आउटलाइन कर रहे हो। मींस आप Introduction कैसे लिखोगे, आउटलाइनिंग में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग Introduction लिखते हैं, ऊपर ब्रॉड Introduction देंगे, नीचे ब्रॉड कंक्लूजन बनाएंगे, एंड then बीच में जो है आप अपना जो भी आपने कंटेंट ब्रेनस्टॉर्म किया हुआ है उसको आप प्रायोरिटाइज करके लिखेंगे। ये एक आउटलाइनिंग का काम होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आउटलाइनिंग जो है वो एक ब्रीफ जो है आपका आइडिया दे देता है कि भाई ये एसे कहाँ पे जाएगा, या ये एक आइडिया दे देता है कि आपका सेंट्रल थीम क्या होने वाला है, आपका सेंट्रल आर्ग्यूमेंट क्या होने वाला है और आप किस तरह से अपना व्यू पॉइंट रखने वाले हो। ये आउटलाइन से पता चलता है, ठीक है जी। अगेन It gives the big picture, एक बड़ा पिक्चर जो है दे देता है। लिखने से पहले आपको एक पिक्चर मिल जाएगा कि मेरा ऐसे जो है इस तरह से होने वाला है। देखो बहुत सारे बच्चों के साथ होता है, स्पेशली अगर किसी ने mains लिखा है तो वो मुझसे रिलेट कर पाएंगे। बहुत सारे बच्चे जिन्होंने एसेज को प्रैक्टिस नहीं किया होता, होता क्या उनके साथ, वो एसे लिखना स्टार्ट कर देते हैं, बहुत अच्छे से ब्रेनस्टॉर्म नहीं करते, आउटलाइन नहीं बनाते, तो बीच में जाके एसे के बीच में जाके ना कहीं पे उनका पेन अटक जाता है कि भाई अब आगे क्या लिखूं, इसे और कहाँ लेके जाऊँ, या आधे में एसे जाके आपको ये लगता है कि भाई मैं थोड़ा सा बाहर आ गया हूँ एसे से, या मैं जो मैं लिखना चाहता था वो मैं नहीं लिख रहा हूँ, मैं कुछ बाहर आ गया हूँ इससे के, है ना, मीन्स मैं टॉपिक से काफी दूर निकल आया हूँ। तो ये सारी चीजें तब होती है जब आपने अच्छे से आउटलाइन नहीं किया है अपने एसे को। सो अगेन आउटलाइन करना बहुत जरूरी है। आउटलाइन करोगे एक बिग पिक्चर मिल जाएगा आपको, और आप एक्चुअली एसे लिखने से पहले आपके पास एसे तैयार होगा, ठीक है। फिर आपका पेन नहीं रुकेगा कभी। अगेन पीछे देखने के लिए आप ये देख सकते हो कि आपने जहाँ पे कंटेंट देख सकते हो, थोड़ा सा जो ब्रेनस्टॉर्म किया होगा उसको देखने देख सकते हो, बट आपका पेन एज इन सच कभी नहीं रुकता, ठीक है जी। सो इस तरह से करते हैं। तीन चीजें हैं आपका, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, ठीक है। इंपॉर्टेंट एक चीज मैंने यहाँ पे और डिस्कशन करनी थी, introduction and conclusion, very very important. जब आप आउटलाइन बनाते हो आप Introduction एंड कंक्लूजन जो है उस टाइम पे बनाते हो। Again, introduction, it has to be very catchy, and conclusion, it has to be very very future oriented, very very positive outlook के साथ होनी चाहिए, ठीक है। सो, इसके ऊपर मैं आगे सेशन लूंगा बाय the way कि Introduction एंड कंक्लूजन कैसे बनाएं जब हम एक ब्रॉड एग्जांपल्स लेंगे, बट ब्रीफली हम लोग यहाँ पे कुछ एक एग्जांपल ले सकते हैं। जैसे अभी मैं पीछे वाले एसे की बात कर रहा हूँ, role and responsibility of youth in twenty first century India, है ना। तो इसमें uh, हम लोग जैसे Introduction को स्टार्ट करने के लिए हम लोग कोट से स्टार्ट कर सकते हैं, वेरी अच्छा है अगर आप कोट को याद रखते हो तो आप आ, हम लोग क्या करेंगे एसे में जाने से पहले ब्रॉडली जो है पंद्रह से बीस टॉपिक्स के ऊपर कोट्स बना लेंगे और ये आपको हेल्प करने वाला है। जैसे यूथ का जो है, who is the youth icon, Swami Vivekananda, है ना। तो यूथ मैटर फैक्ट जो यूथ डे है वो भी स्वामी विवेकानंद के बर्थडे के दिन आता है। तो आ, हम लोग जो है इन्हीं का कोई कोट डाल डाल सकते हैं कि भाई एग्जाम्पल is कि a brave, uh, it is something like a brave and an aspiring youth is the uh, founder of a prosperous nation, है ना। इस तरह का जो है कोई कोट डाल सकते हैं जिससे आप बेसिकली uh, क्या कर रहे हो, एक स्टार्ट ले रहे हो और ये बता रहे हो कि यूथ्स के बिना जो है किसी देश का प्रॉस्पेरिटी जो है उसका डेवलपमेंट नहीं हो सकता है, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल यूथ प्ले करता है। तो इस तरह से Introduction ले सकते हो। कंक्लूजन में भी आप एक फॉरवर्ड ओरिएंटेड आउटलुक ले सकते हो। एंड ये सब बातें हम लोग आगे करेंगे। जस्ट पहला सेशन है, मैं आपको ब्रॉड आउटलाइन दे रहा हूँ कि एसे कैसे होते हैं और क्या करते हैं और HPPSC में कैसे पूछने वाले हैं। सो uh, कुछ बातें जो हम लोगों को ध्यान में रखनी होती है जब हम लोग एसेज लिखते हैं, प्लीज इसको यहाँ पे ध्यान रखना है। Trying to be multi dimensional, please be multi dimensional. एक ही चीज के ऊपर नहीं, अगर आप टेम्पोरल स्केल में जा रहे हो तो भाई आप पास्ट की बात ही में मत फंस जाओ कि पास्ट को एक्सप्लेन करने लगे, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों की बात करो। अगर आप जो है सोशल जा रहे हो तो इकोनॉमिक भी जाओ, पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स भी दिखाओ उसके, इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट्स, मतलब जो भी जितना ज़्यादा आप मल्टी डायमेंशनल हो सकते हो उतना ज़्यादा मल्टी डायमेंशनल होने की जरूरत है। Always stick to central idea and theme. Central idea और जो टॉपिक है उसी तक रहना है। बार बार आपको दिमाग में याद रखना है कि मैं एसे में क्या टॉपिक है और मैं क्या लिख रहा हूँ, ठीक है। अगर इस तरह से याद रखोगे तो आपका जो है ऐसा कभी नहीं लगेगा एसे में कि मैं बाहर को जा रहा हूँ या मैं वाइड जा रहा हूँ या मैं एसे के टॉपिक से दूर हो गया हूँ। हमेशा ये रखना है। ऑलवेज अपहोल्ड कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू। देखो अगर आपने पॉलिटी लक्ष्मीकांत पढ़ी है या पॉलिटी पढ़ी है प्रॉपरली तो कॉन्स्टिट्यूशन तो आपने पढ़ा ही हुआ है भाई। जो आपका पार्ट थ्री पार्ट फोर है ढंग से पढ़ जाओ, उसी के अंदर से बहुत सारे पॉइंट्स निकल के आ जाते हैं। ऑलवेज अपहोल्ड कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज, ठीक है नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं और अगर आप अपने एसेस में दिल झलकाओगे तो ये आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी भी दिखाता है, आपका एक डेमोक्रेटिक एस्पेक्ट भी दिखाता है, which is a very good for getting good marks in essay, ठीक है जी। Always try to be democratic in addressing issues, try to have a multi pronged approach. जैसे आप कोई डिस्प्यूट के बारे में बात कर रहे हैं तो आप इस तरह से बोलो कि भाई सारे स्टेक होल्डर को साथ में रख के जो है हमें सोल्यूशन निकालना है। तो इस तरह से डेमोक्रेटिक रहने की कोशिश करनी है, वाइड स्टेक होल्डर्स को लेके जो है आपको सोल्यूशन निकालने की कोशिश करनी है। कभी भी जो है absolutist and non compromising position नहीं लेने की, भाई ऐसे ही होगा तो ऐसे ही होगा और कभी नहीं हो सकता और कैसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं करना है। अवॉइड एब्सोल्यूटिस्ट या फिर नॉन कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन नहीं लेनी है, ठीक है। स्वीपिंग जनरलाइजेशन नहीं बनानी है कि भाई यूथ तो ऐसा है तो ऐसे हो गया है ना, जैसे हमने पीछे भी उसमें बात करी कि नशों में फंस गया है सारा यूथ नशे में फंसा हुआ है, ऐसे नहीं। स्वीपिंग जनरलाइजेशन नहीं बतानी है आपको, किसी भी एक चीज को लेके एक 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 एस्पेक्ट को लेके आपको सारा जनरलाइजेशन नहीं करनी है। Please try to make sure that. And question को आप कभी टॉपिक को कभी क्वेश्चन नहीं करना, like do not try to question the topic. ये अपने आप में सेल्फ डिफीटिंग हो जाएगा कि अगर आप टॉपिक से आप अगर आप टॉपिक के ऊपर नहीं हो तो आप उसमें अपना व्यू पॉइंट कैसे दे पाओगे या उसमें आप एक आर्ग्यूमेंट कैसे डाल पाओगे। So do not question the topic itself. बहुत सारे इस तरह के फिलोसॉफिकल एसेज आते हैं जहाँ पे टॉपिक कई कई बारी बच्चे क्या होते हैं वो टॉपिक से ही एंटी हो जाते हैं। So that in itself is a negative aspect. तो जब भी फिलोसॉफिकल एसेज की बात करेंगे तब मैं आपको इसमें बताऊंगा काफी डिटेल में। And never try to lean on the single side of the topic. Again वही मल्टी डायमेंशनलिटी रखनी है अपने को, एक ही तरफ नहीं हो जाना है। Will have to be as like balanced as possible. Example जैसे हमने पीछे अभी मल्टी पोलर वर्ल्ड में जो है हम लोग यूएन की बात कर रहे हैं, तो इसके अंदर जो है आप एक सिंगल साइड में नहीं लेके चलोगे, लाइक आप मल्टीपल साइड्स मल्टीपल साइड्स को दिखाओगे, उनको प्रेजेंट करोगे, तो आप बाद में अपना आर्ग्यूमेंट रख सकते हो कि I think this thing is comparatively better या ये एस्पेक्ट ज़्यादा अच्छे से हो सकता है, ठीक है। सो इस तरह से आपको ये चीज़ें रखनी है guys, okay. So I am not going to take this session very long, काफ़ी लंबा नहीं लेने वाला हूँ। I am just going to start, like will have, we are going to have a multiple series on it and this is for the starters. पहला हो गया है, मतलब पहले सेशन में मैंने जस्ट आपको एक ब्रीफ Introduction देना था। एंड अगर आप चाहते हो कि, uh, you need to write essays, अगर आप कोई होमवर्क चाहते हो तो पिछले साल के एसेज को अटेम्प्ट करो। uh, ये जो, जो भी मैंने चीज़ें बताई हैं, ये जो आपके पास प्रीवियस Information है अपने दिमाग में, जैसे कभी एसेज को अटेम्प्ट किया होगा तो उससे प्रीवियस जो एसेज हैं उनको लिखो। और आपको नंबर पता है nine eight seven two one two four one four three, इस पे आप हम मुझको भेज सकते हो। अगेन अगर एक दो ऐसे जो भी मेरे पास आएंगे I will definitely try to check them and थोड़ा सा मैं आपको जो है उसके ऊपर, अ, इनपुट भी दूंगा। अगर कोई अच्छा ऐसे आएगा मेरे पास तो डेफिनेटली मैं इसको जो है नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा भी, so that I can get like आप बाकी को दिखा सके कि कैसे अच्छे पॉइंट्स लिखे जा सकते हैं गाइस, ठीक है जी। तो thank you very much guys, stay tuned for the next session. Next session is going to be very very interesting. We are going to discuss how to brainstorm about the essay. Till next time, thank you very much, bye bye.